हलो जय मातागी जय मातादी जी मैं जवलपूर से बोला था मनुझ पटल नाम है अच्छा जी मैं भी गया रहा है अच्छा जी तो आपको फायदा हुआ नए नहीं कुछ फायदा नहीं हुआ आपको सुनाम क्या है जी मेरा नाम मनुझ पटल आप प्रापर कहां से हैं मैं प्रापर चरगमा से हूँ जवलपूर सोई 40-50 किलियो मीटर की दूरी से अच्छा भी आपके उमर ज्यादा तो लग नहीं रही ने ने मेरी उमर हुई 32-35 साल अच्छा साध्यादी हो गई है जी जी क्या हुआ था कैस उसी चक्कर में वहां गया रहा यूटूम में मैंने वीडियो देखा रहा तो वहां गया रहा तो सबसे पहले तो मैंने वही 11,000 की पर्ची कटाई बहां जाके अच्छा 11,000 कब के बात है ये ये बात है नो तारिक नौवे महीने की नौवे महीना मतलब अभी सितम्बर ये ये 11,000 की दो महीने पहले अच्छा तो फिर महां पांच-छे दिन में रुका फिर में गया वहां मैंने कब तक नम्मन लगेगा ये 11,000 आप ने दिये और नम्बर कर जिन में बताया उन्होंने उन्होंने फिर बताई 15 दिन में तो बैसी घर की चेंटा रही कि यार तुम क्य पीना सभी के लग रहा था वहां पर तो 10,000 की फिर हमने और बढ़वाई वहां नीचे कोई बैठते हैं हमने का हमको अरजेंट में मिलना है तो बोले 10,000 आप जमा करिए दूसरे दिन आपका नम्मन लग जाएगा तो 10,000 हमने और दिये तो टोटल 21,000 हो गए तो 21,000 होगा से जैंसे तेंसे नम्मन लगा तो ओ Godже उपर वैटते हैं लूम में अच्छआ दर्वार में बैठते हों ना ने ने एक कमरा है उनका अच्छा तभी लोगों को पहले यहीं पर बनाते बलाते हैं उसके बार में दर्वार में बलाते हैं वहां पर अच्छा मतलब पहले दरवार में नहीं आप जा पाएंगे नहीं पहले यहां पर सब पूंच लेते हैं उसके बार में दरवार में बुलाते हैं जिसमें इनकी वो सोबाजी हो यहाल है यहाल है दीरेक्ट वहां नहीं बोलाते तो फिर आप से कैसे क्या बात पूरी कैसे बताई बूरा झाया तो आंगे इन्हों ने एक दू लाइन लेखी रही और पता नहीं लेखी कि मेरे सुछ नहीं बताया है ने रहाँ, तो भूले किया समझते मैं समझतिया ? मैं आगाtaking, JOHN GURU जी मेरे भाई लापता है तो लिए इन्हों के बोले कि देखो के हमने क्या लेखा है हमने का हमने कि उसन समझ में नहीं आरा रहा कुछ नहीं लेखः इनमे है- तो डिक्टे गई मेरे से पूछते गई क्या नाम है समघार क्या नाम है कहा से आयए हो भाई को प्रंड़ा पता है तो मैं बताता गया जो भुह भोलते गई något-जी तो जो मैं बता गया है प्रही हो लिखते गई बोले कर चलो ठीक साम को तुम दरबार में लिखना जहां से गुरू जी मैंने सब कुछ बताया तो वही मेरे से दरवारों बता दिया और अलग से कुछ नहीं बताया तो फिर आपने वहार तोका नहीं किये तो मैंने ही बताया था जो आप बता रहे हैं और हमारे मैं नहीं मैंने पूछा भी रहा मैंने का गुरू जी ये तो सब आपने मेरे से ही पूछा रहा बोले कि चल भाग यहां से तो वहां दरबार में मेरे को चिला के भागा दिया वहां से वहां से चिला के भागा दिया जी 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 अच्छा यह तो कोई बात समझ में तो सब को वो चिला के भागा देते हैं जितना वहाँ जानकारी खटा कर लेते हैं उस तरही बस बताते हैं वहाँ की अलग से कुछ नहीं बताएंगे अच्छा जी वो जो परची यहाँ पर दरवार में बुलाते हैं न की अलाने सिंग कोई नाम का वेक्टी हो तो आजाईए आप तो सबसे पहले वहीं पूछ लेते हैं उसके बार में दरवार में यहाँ पर बुलाते हैं वो वहीं पर सब बनी बनाई लाते हैं वो अच्छा जी जी तो यह तो एक बड़ी अजीब कहानी है यह जी तो वो तो वह से कहते हैं तरिकाल अलग है और नए नए कुछ समझ में नहीं आ रहा कोई तरिकाल दरती नहीं है वो तो अच्छा आपने वहाँ पूछा उन्होंने कागज में लिग दिया ऑग आपको ने पास है हाँ मेरे पास है ना कागज रसीद भी है कागज भी अच्छा तो इसके बाद फिर क्या हुआ इसके बाद में कुछ नहीं मैं आ गया घर नहीं एक चल्मिक क्या है कि आप भाई उन्होंने फिर बाद में विदे भी कुछ लिखा होगा हाँ वो पर्चा दिया इसके बाद जो से यह आप हवन करिये यह हाँ वो तो सभी लोगों से है देखके बताता हूँ इसमें मेरे में लख दिया तीन रामायन अच्छा और तीन दिन का हवन और तीन नारियल बंधन अच्छा तो मैंने सोचा जब मेरे को कुछ लावी प्राप्त ने हुआ तो मैं यह सब क्यों करूं नहीं सभी बात है नहीं तो आईए जैसे आप लापता के लिए आपने पू क्या है कि मैंने सब कुछ उनसे पहले बता दिया रहा है मेरे यहां गाउं से भी एक लड़की गायब रही है तो मैंने उनसे बताया है तो मैंने का गुरू जी आप कुछ बताई उन्हों कुछ नहीं बताया है मैंने कि हमाई गाउं से एक लड़की भी गायब है तो मैंने क तो यह सब मेरे से जानकारी कलेक्ट कर लिए और वोई कागज में लिख लिया और वही जाके मेरे को दरबार में बता दिया कि आपका भाई लड़की के सांथ में गया है उसके पता का ये नाम है तो मैंने का वो तो ठीक है लेकिन कब तक आ जाएंगे तो उन्होंने टेट भी दी थी 22-22 को आजाएंगे लेकिन अभी तक पता नहीं चला उनका 22-10 मतलब यह एक्तूबर जी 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 22-22 को आजाएंगे ये भी उसमें लिखा हुआ है हाँ ये भी लिखा हुआ है और ये भी मेरे से पूंचा रहा है कि कब गए रहे तो वह भी लिखा है 19-1960 में बता रहा है मैंने 19-1960 में गए हैं वह तो जित पाइसमें लिखा है कि वो आप जाए तो तुरूंत आपका सब बताना सुरू कर देते हैं नए नए वो पहले पूछ लेते हैं वहां पर अच्छा पहले वो अंदर वाले कमरे में सब पूछते हैं हाँ उसके बाद मैं पूछ लिख लेते हैं उनको तो नाम भी नहीं पता रहता ना कि तुम्हारा कि आनाम तुम कहां से आया हुए तो सब वो यह पूछते हैं और सब लिख लेते हैं कागज में आव तो कह रहे थे मैं अपने आप बताता हूं नए कुछ नहीं बताते हैं और वो तो बहुत बड़े बादे दावे थोकते हैं कि अगर मेरे एक भी काम ने होए तो में गद् रहता है बोतोर बहुत कराब आदमी हूं छला के बगार देता है चलो नाम क्या है नाम नहीं मालम उसका अच्छा अच्छा मतलब चला देता है चला देता है तो हemia लोग है उससा कोई विरोद finely करता है कोई अब सब दुख चे मारे हैं सोचते हैं कि चलो ठीक है हैं तो सबसान भी से रहें अपना काम हो जाय क्या करना सब यह ही थोचते हैं अब हमारा भी कुछ हो जाये पुछ नहीं हदेल तो तुम्हारे हिसाब से वहा है था थे मेरे थापश कुछ नहीं है कि मतलप दैसे फ्राइब पूरा थ्राड है और कुछ नहीं एक परसेंट भी उसमें सच्चा नहीं है तो आप ने बात नहीं उठाए कि अगर मेरा काम नहीं किया मुझे जानकारी भी नहीं दे रहे हैं तो मेरे पैसे वहापस कर दें नहीं, कुछ नहीं होता, मैंने बोला भी जहां वहां पर आके जहां वो दर्बार लगता है वुटू में बताते हैं, वो पंडेजी धागा बांटे हैं, उनका नाम नहीं माला हो, मैंने का गुरू जी ये तो सम मेरे से ही पूँचा और मेरे को ही बता दिये, बोलए कि या पर कि अगया जब इस तरह होगा तो निरासा की बात ही है जब इस तरह होगा तो निरासा की बात ही है जो जो मीज़ से गये ते वो कुछ हाथ नहीं लगी और पैसे उपर से ले गए अब पात 21,000 की नहीं जो आने जाने खर्चा वो भी तो होगा वो भी पैसे की बात नहीं हम के 25,000 भी ले ले लेकिन बता देते तो वो अखरता नहीं तो आपके टोटल कितना खर्चा हो गया होगा मेरा वहाँ 21,000 की परची लगी और 10-11 दिन मैं वहाँ पर रुका रहा अच्छा तो जी और दो लोग थे मैंने क्या रकेला तुम्हें जाओंगा नहीं एक लोग और था तो एक हजार रोपे दिन का किराया लगता रहा रूम का जी और खाना पीने अलग अच्छा जी 75-80 रोपे की ठाली देता था नहीं वहाँ तो भं चार भी ने लगा उसा वें खुले में बठाल देते हैं अच्छा मतला पूरी आब वस्ता है अब वस्ता है बिल्कुल एक तरह के से पोँचे तो बिल्कुल कोई विएस्था नहीं तो ये तुम्हारी वीडियो अगर तुम्हारी सहीमत हो तो फिर हम वीडियो बना कर डाल जी जी बिल्कुल डाल दीजी अप अच्छा और तुम्हें कोई मैसेज देना है समाज को मैं तो यह समाज को मैसेज देना चाहता हूं कि जो भी वहां जा रहा है तो बिल्कुल ना जाए अच्छा फूरा पाखंड है बहां पर अच्छा अच्छा जी चलिए ठीक है तो मैं आ चाहपी की नाम से कटी हैं रसीद क ठादी मेरी नाम से ही एक वुरसीद नहीं है वी परची में लिखा है कुछ हाँ जो मेड़ेसे पूछा था वह बस लिखा है और वहांकी हीड़ारी जो उश्में कंप्टूटर से करती हैं ओन्ลाइन ठीक हाँ तो मुबाइल नम्बर की उपर रहती है प्रम करती जी है तो उसमें तो नाम लिखा होता है कि नहीं लिखा मेरे मेरे लिखा पाइस गए त्रो बस दी रहे मेरे को दो पर्ची ऑन-लाइन तो आपने अपने पैसे कैसी देते हैं आप लें आप नीचे वी जैसे में जिस बले पास्व Barnes उनकी आप फोटो खीच के इसी नंबर पे मेरे हुआट साफ है उसमें डाल दीजेगा और जो वहां उन्होंने लिखके दिया था कि आपकी यह समस्या है और ऐसे दूर हो जाएगी इस समय पर वो भेद दीजेगा और एक अपनी फोटो कोल मिला के वहां के जो भी सारे लोग है कि नेरहे को भी वहां पंडोखर जाना है तो मैंने बिल्यकुल टोटल मना कर दिया कम से कम 20 लोग जाने को तैयार थे बहांपर किंस्य के चोटी मोटी समस्या बिल्कुल पखन्ठ है कुछ नहीं है वहांपर बिल्कुल मद जाओ बिल्कुल ठीक कि आपने क्योंकि जहां गलत हो रहा है और पैसे ही लोट गया हूँ तो मैं सोच रहा हूँ कि और लोग ना लोटें वहाँ विल्कुल आएक काम और करना है कि यह जो बीडियो आपने देखा होगा तो इनको बहुत जादा करना है जी आपके जो भी दोस्तेयार हैं और पूरा कि ना चाहिए देखिया ऐसा है कि हमारी कोशिस है कि हम जनता तक पहुंचाएं और जब जन आकरोज खड़ा होगा तो सासन तो सासन भी बाद हो जाएगा और फिर अपने आप दुकान बंद होने किसी जा जाएगी हमें पहले तो ज्यादर ज्यादर वीडियो डालने हैं जिसे लो हमारी जो सासन तो सासन उन्हें भी विश्वास हो जाए जी यह मौहिया लेकिन आपने बहुत अच्छा चलाया है ताकि जो आवाज उठाना चाहते तो आपके माध्यम से आवाज कम से कम उट रही है बिलकुल और जिस किसु को भी अगर वहां से प्रतारित है लुटा है तो हमें तो अगर प्रमान के कि सो कुच नहीं है तो उधिलकुल लेंगे घो कीटा पंडोकर धाम के लिए हो चाहा किसी और दूसरे धाम के लिए हो आगर कूष के साथ गलात हुँआ तो रिचीशन वीडियो बिलकुल चालेंके थीख चछ यह एं अब भी इसी में मुझे आप भे दीजेगा, वाकप में, जै माताजी, जै माताजी